Hello viewers, welcome to our channel Computorial In. Today we have a case study for you which is based on HTML. अगर आपने CBSE board के जो सैम्पल पेपर्स अपलोड किए गए हैं वो आपने देखे हों तो उसमें आपको सेक्शन A और सेक्शन B इन दोनों में MCQs मिल रहे हैं और सेक्शन C में आपको Case Study बेस्ड MCQs मिलेंगे। तो आज उसी से रिलेटेड हम एक Case Study आपके लिए लेके आए हैं जो कि है हमारे HTML के ऊपर। तो बढ़ते हैं हमारे Case Study की तरफ। ये टॉपिक आपके लिए इंटरेस्टिंग रहेगा। इस सब के पहले अगर आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो उसे सब्सक्राइब कर लीजिए, वीडियो को लाइक कर दीजिए, शेयर कर दीजिए, जितना हो सके उतने लोगों तक पहुंचाइए। तो ज़्यादा बातें ना करते हुए बढ़ते हैं हमारे टॉपिक की तरफ। तो ये है हमारी Case Study. सबसे पहले इसकी रीडिंग से शुरू करेंगे। HTML can be used to insert images in the following formats. HTML जो है इन फॉर्मेट की इमेजेस को यूज़ करता है। तो हम बात कर लेते हैं, पहला फॉर्मेट यहाँ पे दे रखा है GIF, graphics interchange format, XBM, XBitmap, JPG और JPEG, PNG format. तो ये सारे जो 4-5 फॉर्मेट आपको दे रखे हैं ये कुछ पॉपुलर फॉर्मेट है जिनको HTML जो है वो इमेज इंसर्ट करने के लिए यूज़ करता है। उसके बाद ये बोल रहे हैं the IMG tag is used to insert an image in the web page. तो आपको अगर इंसर्ट करनी है कोई इमेज तो उसके लिए आप कौन सा टैग यूज़ करेंगे? आप यूज़ करेंगे IMG tag. It is very important to know that images are not technical part of the web page file, they are separate files which are inserted into the web page. यहाँ पे ये बोलना चाह रहे हैं कि जो आपकी इमेजेस होती हैं वो वेब पेज फाइल का पार्ट नहीं होती हैं, वो एक सेपरेट फाइल होती हैं, वो टेक्निकल पोर्शन इन्वॉल्व नहीं करती। इन सेपरेट फाइल्स को जब नीड होती है तब हम इसे उस जगह पर कॉल करवाते हैं। इसके बाद ये बोल रहे हैं when it is viewed by a browser. हाँ, तो मतलब जब ब्राउज़र को यूज़ होती है तब वो उसे वहाँ पर इंसर्ट करने के लिए कॉल करता है। So a simple web page with one image is two files. अगर आपके पास में कोई वेब पेज है उसमें आपने कोई इमेज लगा रखी है तो यहाँ पे आपके पास में दो फाइल हैं, एक आपकी है इमेज फाइल और दूसरा आपका जो वेब पेज का कंटेंट है, वेब पेज की file. When an HTML file is displayed in a browser, it requests the image file and places it on the web page where the tag appears. जब कभी भी आपके ब्राउज़र को रिक्वेस्ट करनी होती है इमेज फाइल की तो वो वहाँ पर जहाँ पे आपने टैग IMG लगा रखा है वहाँ पे उस इमेज को आके प्लेस कर देता है। इमेज यहाँ पे वेब पेज का पार्ट है, वो एक सेपरेट फाइल है, वो उसका टेक्निकल पार्ट नहीं है। तो यहाँ पे आपकी Case Study यहाँ पे इतना कह रही है। अब हम चलेंगे इसके क्वेश्चंस की तरफ। I hope आप लोगों को एक्सप्लेनेशन समझ में आ गया होगा।
तो आपका पहला क्वेश्चन कह रहा है web browsers display images in the following format. इनमें से कौन कौन से फॉर्मेट में हमें जो है वेब ब्राउज़र हमारी एक्सेप्ट करता है इमेजेस के लिए। तो XBM, यहाँ ऊपर आपने अभी देखा कि XBit map को एक्सेप्ट कर रहा है, तो ये आपका ऑप्शन करेक्ट है। JPEG की बात कर लेते हैं, JPEG और JPG भी एक्सेप्ट कर रहा है, तो ये भी करेक्ट है। GIF की बात कर लेते हैं तो इन्होंने बता रखा है कि GIF को भी ये एक्सेप्ट कर रहा है, तो ये भी करेक्ट है। यानी कि इस क्वेश्चन का आंसर हो जाएगा हमारे पास में all of these, option number D. Okay, now the next question is which tag is used to insert an image in the web page. अभी हम लोगों को ये पूछ रहे हैं कि वेब पेज पे अगर आपको इमेज इंसर्ट करनी है तो आप कौन सा टैग यूज़ करेंगे, तो ये सभी को पता भी है और यहाँ पे इन्होंने बहुत बड़ा बड़ा बता रखा है that IMG tag is used to insert an image in a web page. तो ऑप्शन तो आपका करेक्ट हो गया सी, लेकिन बात कर लेते हैं हमारे अदर ऑप्शंस की भी। यहाँ पे ए टैग की बात कर लें, ये तो एंकर टैग हो गया जो कि आपका यूज होता है हाइपर लिंकिंग के टाइम पे जब आपको लिंक्स बनाने होते हैं। टेबल की बात कर लें तो जब आपको टेबल इंसर्ट करनी होती है तो इसको वहाँ पे यूज़ करते हैं। पी की बात कर लें तो ये आपका पैराग्राफ के लिए यूज़ होता है। Okay, now moving on to our next question. इस क्वेश्चन का answer option number C, IMG tag. This is our next question. The correct HTML code for inserting an image is. इसमें से कौन सा जो सिंटेक्स जो ले दे रखा है इन्होंने, कौन सा टैग जो है वो एकदम करेक्ट है इमेज को इंसर्ट करने के लिए। तो IMG href, तो आप यहाँ पे जानते हैं कि href जो है वो किस लिए होता है, ये आपका हाइपर लिंक क्रिएट करते समय होता है, तो ये तो हमारा ऑप्शन गलत हो गया। इसके बाद में बात कर लेते हैं IMG tag, IMG, और ये इन्होंने इस बाद में लगा दिया है क्लोजिंग टैग GIF का। GIF जो है वो इमेज का फॉर्मेट होता है, GIF नाम का कोई टैग नहीं होता है, तो ये भी आपका जो है गलत हो गया। इसके बाद में बात कर लेते हैं image SRC is equal to image का नाम दे दिया, तो इमेज नाम का भी आप जानते हैं कि ऐसा कोई टैग नहीं होता है, तो हमारे पास में एक ही ऑप्शन बच जाता है IMG SRC is equal to IMG.GIF। तो यहाँ पे इमेज जो है वो आपकी इमेज का नाम है और GIF उसका फॉर्मेट है। ओके, तो your answer is option number C. The next is SRC attribute used with IMG tag stands for. यहाँ पे जो आप SRC attribute लगाते हैं इसका फुल फॉर्म या कंप्लीट नेम क्या है? तो SRC attribute आपका जो इमेज के साथ में यूज़ होता है और इसका जो फुल नेम है उसे हम बोलते हैं सोर्स, IMG source. ये सोर्स क्या करता है, ये वो लोकेशन दिखाता है, प्राइम लोकेशन दिखाता है जहाँ पे आपकी इमेज जो है वो लोकेटेड है या प्लेस है जहाँ पे आपने उसको रख रखा है। इमेज वो कहाँ से उठकर आ रही है ये जो है आपका सोर्स दिखाएगा। तो your answer is option number C, source. The next question is The dash attribute is used to specify the location of an image file. इनमें से कौन सा एट्रीब्यूट जो है वो फाइल लोकेशन को दिखाता है? तो अभी हमने बात करी कि SRC या सोर्स जो होता है वो क्या दिखाता है, जिस लोकेशन पे आपकी फाइल प्लेस है वो दिखाता है। तो यहाँ पे आपका आंसर हो जाएगा option number B, SRC। Other options की भी बात कर लेते हैं। ऑल्ट क्या करता है? ऑल्ट का मतलब होता है alternate. Alt stands for alternate. तो ये ऑल्टरनेट का काम क्या होता है, जब कभी भी आपको ऐसा कुछ करना है कि आपकी इमेज सपोज लोड नहीं हो पा रही तो आप उसकी जगह पर कोई टेक्स्ट प्रिंट कराना चाहते हैं। सपोज यहाँ पे हमारी वेब लोड नहीं, तो आप यहाँ पे चाहेंगे कि कुछ यहाँ पे ABC करके कुछ भी टेक्स्ट लिख करके आ जाए, तो उसके लिए आप क्या यूज़ करेंगे, आप ऑल्ट एट्रीब्यूट का यूज़ करेंगे इमेज की जगह पर टेक्स्ट लाने के लिए। अलाइनमेंट की बात कर लेते बताएगा आपको कि आपका जो इमेज है या कोई भी कंटेंट है वो किस तरफ रहेगा, राइट लेफ्ट में, राइट में, centre, top, bottom and all, जो भी रहेगा उसके लिए। नेम की बात कर लें तो ये तो नेम ही दिखाता है, तो इसमें कुछ एक्सप्लेन का होगा नहीं। Then next, इस क्वेश्चन का आंसर हो जाएगा हमारे पास में option number B, SRC। The alternate text of an image can be displayed by using which attribute of IMG tag. अभी हमने डिस्कस किया कि ऑल्टरनेट टेक्स्ट दिखाने के लिए हमारे पास में कौन सा एट्रीब्यूट है, तो वो होता है हमारे पास में ऑल्ट टैग। तो आपका आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए। फिर ऑल्ट टैग की, ऑल्ट एट्रीब्यूट की बात हो रही है तो alt attribute allows which of the following. Alt attribute क्या करता है? Addition of an alternate hyperlink, नहीं, ऑल्टरनेट टेक्स्ट दिखाता है। एडिशन ऑफ अ बॉर्डर, नहीं, ये भी गलत हो गया। Use of an alternate image in place of specified image, नहीं, यहाँ पे इन्होंने इमेज के लिए बोल दिया, ये आपको टेक्स्ट दिखाता है। तो इसके बाद में addition of alternate text about an image, यही ऑप्शन करेक्ट बच जाता है, तो यही हो जाएगा आपका answer option number D. Okay, तो यहाँ पे अब क्योंकि ये Case Study आपकी इंसर्शन ऑफ इमेजेस पे बेस्ड थी, तो यहाँ पे हम कुछ पॉइंट्स इमेजेस के बारे में पढ़ लेंगे। सबसे पहले हम इमेज अपने वेब पेज पे क्यों इंक्लूड करते हैं, तो जब आप कोई इमेज इंक्लूड करते हैं, आप जनरली भी देखते हैं जब आप बुक पढ़ते हैं तो बुक्स में बहुत सारी इमेजेस होती हैं। अगर आपको ऐसा सिर्फ पैराग्राफ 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 में कंटेंट दिया जाएगा तो वो आपको इंटरैक्टिव नहीं लगता है। इमेजेस के साथ में क्या होता है, जब आप इमेजेस प्लेस करते हैं तो कंटेंट आपको इंटरैक्टिव लगता है, अट्रैक्टिव लगता है और बहुत ज़्यादा प्रेजेंटेबल हो जाता है। इसलिए हम लोग इमेजेस का यूज़ जो है वो वेब पेजेस में करते हैं। तो ये इसका हो गया यूज़ ऑफ इमेजेस। इसके बाद में बात कर लेते हैं इमेज आपको यूज़ कैसे करनी है या इमेज को इंसर्ट कैसे करना है। तो उसके लिए जो है आप इस सिंटैक्स को फॉलो करेंगे। यहाँ पे आप img tag, उसके साथ में src attribute और उसके बाद में फाइल का पाथ। फाइल का पाथ क्या रहेगा, जहाँ से आप अपनी फाइल को इंसर्ट करवा रहे हैं, जहाँ से वो फाइल उठ करके आ रही है।
इसके बाद में बात कर लेते हैं कौन कौन से फॉर्मेट्स ये सपोर्ट करेगा। तो JPG या JPEG, joint photographic expert group, तो JPG ये दोनों ही फॉर्मेट जो है ऑलमोस्ट सेम होते हैं, बस इसमें क्या होता है JPG EG जो होता है ये आपका हाई रिजोल्यूशन इमेजेस को दिखाता है और JPG जो होता है ये आपका थोड़ा सा नॉर्मल रिजोल्यूशन को दिखाता है। PNG की बात कर लेते हैं तो जब भी आपको ट्रांसपेरेंट लोगो या बैकग्राउंड वाली इमेजेस आपको इंसर्ट करवानी होती है तो हम PNG format का यूज़ करते हैं। BMP format की बात कर लेते हैं तो ये होता है आपका बिट मैप्ड इमेज। जो भी इमेज आपकी बाइनरी फॉर्मेट में होती है वो हम BMP के साथ में यूज़ करते हैं। बस इसमें जो है आप इसको MS Paint के थ्रू जो इमेजेस आप बनाते हैं उनके लिए ये फॉर्मेट यूज़ होता है। GIF की बात कर लेते हैं, ग्राफिक इंटरचेंज फॉर्मेट, जो कि आजकल बहुत ज़्यादा पॉपुलर है, आप सभी बहुत यूज़ करते हैं व्हाट्सएप पे एक दूसरे को GIFs भेज भेज कर। तो हम बात करते हैं कोई भी ऐसा वीडियो जिसका ड्यूरेशन जो है वो 10 सेकेंड से कम है और उसमें कोई भी ऑडियो नहीं है, the video without audio duration less than 10 seconds, ये आपके आ जाते हैं GIF के अंदर। इसके बाद में बात कर लेते हैं TIFF format की। तो TIFF जो है टैग्ड इमेज फाइल फॉर्मेट होता है, ये भी आपका जो बाइनरी फॉर्मेट में इमेजेस होती हैं उनके लिए यूज़ होता है। ओके, अब इसके बाद में बात कर लेते हैं कि आप किस किस तरह से जो है इमेज को इंसर्ट कर सकते हैं। तो इमेज की बात कर लेते हैं। इमेज को आप दो तरह से वेब पेज पे यूज़ करेंगे, या तो आप जो है चाहेंगे कि इमेज के किसी किसी लोकेशन पे आपकी जो है वेब पेज के किसी किसी लोकेशन पे इमेज जो है आप वहाँ पे इंसर्ट कर दें। इसके अलावा एक तरीका और होता है कि आप पूरे के पूरे वेब पेज में जो है एज अ बैकग्राउंड इमेज को सेट कर दें। तो अगर आपको इमेज इस तरह से यूज़ करनी है तो आप जो है यहाँ पे IMG SRC का यूज़ करते हैं, और अगर आपको इमेज बैकग्राउंड की तरह यूज़ करनी है तो आप बॉडी टैग के साथ में बैकग्राउंड एट्रीब्यूट का इस्तेमाल करते हैं और वहाँ पे अपना जो है इमेज का पाथ देते हैं। यहाँ पे देखने वाली बात ये है कि अब बॉडी टैग के साथ में दो एट्रीब्यूट यूज़ होते हैं जब आपको बैकग्राउंड में कुछ करना है। तो एक होता है आपका बॉडी बैकग्राउंड और दूसरा होता है बॉडी बीजी कलर। तो इन दोनों में क्या डिफरेंस है, जब आपको इमेज बैकग्राउंड में लगानी है तो आप बैकग्राउंड एट्रीब्यूट का यूज़ करते हैं, और जब आपको बैकग्राउंड में सिर्फ कलर यूज़ करना है तब आप बीजी कलर का यूज़ करते हैं। Okay, now moving on to our next slide. यहाँ पे अब आपको सिंटेक्स दे रखा है और इसके कुछ पार्ट्स को मैं एक्सप्लेन करना चाहूँगी।
आपका ये जो सिंटेक्स होता है, जब आप इमेज टैग इमेज को यूज़ करते हैं तो उसके लिए आपको क्या सिंटेक्स फॉलो करना पड़ता है, तो आप यूज़ करते हैं img src is equal to inverted commas में फाइल का पाथ। यहाँ पे जो img है ये आपका टैग है, src जो है ये एट्रीब्यूट है, और ये जो बड़ा सा लाइन आपको दे रखी है ये है फाइल का पाथ और लोकेशन जहाँ से आप अपनी इमेज को उठा रहे हैं। नाउ अब इस पाथ की बात कर लेते हैं। कभी कभी आपको ऐसा पाथ दे करके पूछ लेंगे कि किस चीज़ का, इनमें से कौन सी चीज़ किस चीज़ को डिनोट करती है। तो यहाँ पे C जो सबसे पहले लिखा हुआ है तो वो आपका होता है ड्राइव लेटर। इसके बाद में अगर आपको कुछ दे रखा है तो वो आपका हो जाता है डायरेक्टरी या फोल्डर। उसके बाद में भी अगर कुछ दे रखा है तो वो हो जाते हैं आपके सब डायरेक्टरी। उसके बाद भी अगर कोई वर्ड दे रखा है तो वो आपका हो जाता है सब फोल्डर। और इसके बाद में जो फॉर्मेट के साथ में डॉट के साथ में जो फॉर्मेट है उसके साथ जो भी चीज़ लिखी होती है वो होती है आपकी इमेज का नेम विद एक्सटेंशन। ओके, तो ये जो आपका .jpg है ये हो जाएगा उसका एक्सटेंशन और ट्यूलिप हो जाएगा फाइल का नेम। अच्छा, यहाँ पे बात कर लूँ, डायरेक्टरी, सब डायरेक्टरी और सब फोल्डर आपके ऑप्शनल होते हैं। अगर ये इमेज इतने फोल्डर्स के अंदर रखी होगी तो ही आपको दिखाई पड़ेंगे। अगर आपने डायरेक्टली ड्राइव में इमेज को स्टोर कर रखा है तो ये आपको दिखाई नहीं पड़ेंगे, इसलिए इसका ध्यान रखिएगा। ओके, इसके बाद में बात कर लेते हैं, अब आपने इमेज भी इंसर्ट कर ली है, उसका पाथ भी दे दिया है और फाइल भी आपकी आ गई है, बट अब वो आपके वेब पेज में कितने पोर्शन में दिखेगी, कितनी हाइट पे दिखेगी, कितनी विड्थ पे दिखेगी, ये भी आपको डिसाइड करना होता है। और ये डिसाइड करने के लिए आप ये जो भी आपको एट्रीब्यूट्स दे रखे हैं इनका यूज़ करते हैं, और किस तरह से करते हैं तो ये आपको सिंटैक्स में यहाँ पे दिखा रखा है। तो हाइट एट्रीब्यूट की बात कर लेते हैं, ये डिसाइड करता है कि आपकी जो इमेज की हाइट है वो कितनी रहेगी। विड्थ की बात कर लेते हैं तो ये बताता है कि आपकी इमेज की जो विड्थ है वो कितनी रहेगी। अलाइनमेंट की बात कर लेते हैं तो अलाइनमेंट बताता है कि आपकी जो इमेज है वो किस साइड पर दिखाई देगी, राइट पर, लेफ्ट पर, टॉप पर या बॉटम पर या मिड में या उसके मिड में। तो ये आपका अलाइनमेंट यहाँ पे दिखाता है, जिस भी तरफ आपको रखना है आप यहाँ पे उसका नाम लिख देंगे। इसके बाद में अगर आप चाहते हैं कि आपकी इमेज की जगह पर कोई ऑल्टरनेट टेक्स्ट, अगर इमेज नहीं आ पा रही है तो वहाँ पर कोई टेक्स्ट आ जाए तो उसके लिए आप ऑल्ट एट्रीब्यूट के साथ में उस टेक्स्ट को लिख देंगे तो वो टेक्स्ट आपका इमेज की जगह पर आने लग जाएगा। अब बॉर्डर एट्रीब्यूट की बात कर लेते हैं। सिंस इमेज में कोई बॉर्डर तो होता नहीं है, तो अगर आप एक्स्ट्रा वहाँ पे कोई बॉर्डर ऐड करना चाहते हैं तो आप बॉर्डर के साथ में इस तरह से उसकी वैल्यू प्लेस करके इमेज के चारों तरफ एक तरह का बॉर्डर जो है वो क्रिएट कर सकते हैं। Okay, now that's all about this video. ये हमारे कुछ प्लेटफॉर्म्स हैं जहाँ पे आप हमें फॉलो कर सकते हैं, और अगर आपको लेक्चर्स की PDF वगैरह देखनी रहती है तो आप टेलीग्राम पे विजिट कर सकते हैं।
अगर आपको ये वीडियो अच्छा लग रहा है तो इसे लाइक कीजिए, शेयर करिए, चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और जो बेल आइकन वहाँ पर दे रखा है उसे प्रेस कर लीजिए ताकि आपको आने वाले सारे नोटिफिकेशन मिलते रहें। और इसके साथ जब तक हमारी वीडियो नहीं आ रही है तब तक हमारे साथ जुड़े रहिए। ओके, तो thank you everyone for watching this video. Stay tuned.